हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Study Vlogs with Shivendra पर। Article 15 से संबंधित फैक्टों की वीडियो फर्स्ट कल हम आप सभी के लिए लेकर आए थे और उसी क्रम में पार्ट सेकंड Article 15 का आज इस वीडियो में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो आखिर तक बने रहिएगा हमारे साथ। तो ये शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो जैसे कि सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि सेक्शन सॉरी Article 15 जो है वो किस चीज़ पर प्रोहिबिट करता है डिस्क्रिमिनेशन को, तो धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, इन पाँच ग्राउंड्स पर ये कहता है कि भाई आप जो है किसी से भी भेदभाव मत कीजिएगा, ठीक है। इसके आप clause first, second and third जो कि मूल कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू Article 15 में जोड़े गए थे वो हम कल पढ़ चुके थे वीडियो फर्स्ट में, और संशोधन के द्वारा जो क्लोज 4, 5 एंड 6 जोड़े गए हैं वो पढ़ेंगे आज की वीडियो में। तो देखिए अनुच्छेद 15 का क्लॉज 4 ये बात करता है कि सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के लिए विशेष उपबंध, यानी कि ये केवल सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से जो पिछड़े वर्ग होंगे उनके लिए विशेष उपबंध की बात करता है। यहाँ पर आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों का किसी भी प्रकार का कोई उल्लेख नहीं किया गया है। तो यदि यह क्लोज जो 4 है Article 15 का, ये संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है, तो कौन सा संशोधन था? तो देखिए संशोधन है पहला ही जो कि 1951 में हुआ था, यानी कि प्रथम संविधान संशोधन 1951 किस केस के थ्रू जोड़ा गया है, यानी कि जो क्लोज 4 है 15 आर्टिकल में, ये किस केस के द्वारा जोड़ा गया था? तो मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराईराजन का जो केस था उसके द्वारा इसको यहाँ पर ऐड किया गया है। तो ये तो रही बात कि Article 15 का क्लॉज जो 4 है आखिर वो किस केस के थ्रू जुड़ा गया और कब जुड़ा गया, ये आप देख चुके हैं। आइए आप देखते हैं नेक्स्ट चीज़ कि Article 15 में क्या क्या चीज़ें यहाँ पर 15 के क्लॉज 4 में क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। उसके बाद है कि जो पिछड़े और अधिक पिछड़े जो वर्ग होते हैं, पिछड़े वर्ग जो होंगे और अधिक पिछड़े वर्ग, यानी कि यहाँ पर टू कैटेगरी में इन्होंने डिवाइड कर दिया। इनके बैकवर्ड क्लासेस भी होंगे और मोर बैकवर्ड क्लासेस भी होंगी। इनके पिछड़े वर्गों को दो भागों में इन्होंने विभाजित करके उनको क्या दे दिया, यहाँ पर रिजर्वेशन दे दिया है। तो आखिर किस केस में इस चीज़ को चेतावनी दी गई, चुनौती दी गई भी आप ऐसा क्यों कर रहे हो? तो गवर्नमेंट द्वारा जो ये पिछड़े और अधिक पिछड़े वर्गों के लिए जो रिजर्वेशन की बात की गई है उसको बालाजी बनाम मैसूर राज्य में चैलेंज किया गया था। और पहले हम आपको बता दें कि किस किस प्रकार से गवर्नमेंट ने यहाँ पर रिजर्वेशन किया था। तो जो पिछड़ा वर्ग था उसको 28% दे दिया, जो अधिक पिछड़ा वर्ग था मोर बैकवर्ड क्लासेस थी उनको 22% दे दिया, जो एस सी एस टी थे उनको 18% दे दिया। इस प्रकार से अगर हम कुल मिलाकर वहाँ पर देखा जाए तो 68% रिजर्वेशन हो गया था। तो 68% रिजर्वे-, परसेंट रिजर्वेशन अगर हो गया तो बालाजी बनाम मैसूर राज्य के केस में यह कहा गया था कि यदि 68% जो सीटें हैं वो रिजर्वेशन के थ्रू रिजर्व कर ली जाएँगी तो जो कम अंक पाने वाले प्रत्याशी होते हैं उनको तो अपने आप ही प्रवेश मिल जाएगा, और जो अधिकतम अंक वाले प्रत्याशी हैं, अधिक टैलेंटेड होंगे, उनको क्या होगा, उनको यहाँ पर कम सीटें मिलने की वजह से उनका कम चयन किया जाएगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर इस रूल को बालाजी बनाम मैसूर राज्य के केस में मतलब अवैध माना गया कि चीज़ें उचित बिल्कुल भी नहीं हैं। उसके बाद केस है इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ का 1993 में, और इस केस को मंडल के मामले के नाम से भी ये काफ़ी फेमस माना जाता है। इस केस में क्या किया गया, सबसे पहले तो इन्होंने जो बालाजी बनाम मैसूर राज्य के केस में जो ये इस नियम को गलत माना था कि पिछड़े और अधिक पिछड़े वर्गों में बांटना रिजर्वेशन को, उसको लीगल बना दिया कि नहीं भाई ये चीज़ें तो उचित है, वैध है। बट क्या कहा कि पिछड़े वर्ग और अधिक पिछड़े वर्गों में रिजर्वेशन करना तो उचित है, बट इस प्रकार से कीजिए कि वो 50 परसेंट की सीमा को क्रॉस ना करें। यानी कि इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के केस में क्या नियम प्रतिपादित किया कि रिजर्वेशन किसी भी कीमत में 50 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। तो ये अगर देखा जाए कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लीडिंग चीज़ें जो कही गई हैं वो इन तीन केसेस में ही हैं। पहला तो ये कि कि संशोधन के थ्रू 15 क्लॉज 4 जोड़ा गया तो मद्रास राज्य बनाम चंपाकम दोराईराजन के द्वारा, और बाकी ये जो है कि पिछड़ा वर्ग और अधिक पिछड़े वर्ग में जो वर्गीकरण था उस नियम को अवैध माना बालाजी बनाम मैसूर राज्य के केस में, और साथ ही इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ का केस जो कि ये कहता है कि 50 परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन की सीमा क्रॉस नहीं होनी चाहिए। उसके बाद कुछ अलग लीडिंग केसेस जैसे कि उत्तर प्रदेश राज्य बनाम प्रदीप टंडन, क्योंकि प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित जो ये वाद है किस आर्टिकल से रिलेटेड है और उसके किस फैक्ट से रिलेटेड है, तो उत्तर प्रदेश राज्य बनाम प्रदीप टंडन का केस है। और एक केस और आता है वालसम्मा पाल बनाम कोचिन विश्वविद्यालय। इस केस में कहा गया था कि जो उच्च जाति की महिलाएं होती हैं वो रिजर्वेशन का लाभ लेने के लिए पिछड़ी जाति के पुरुषों से अगर विवाह कर लेती हैं तो ये रिजर्वेशन का आधार नहीं होगा, इस केस में कहा गया था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट था। तो अगर हम देखें तो आर्टिकल 15 के क्लॉज 4 में काफ़ी केसेस हो जाते हैं, बट हमें केवल लीडिंग केसेस करने हैं, हमें सारे केसेस नहीं करने, ठीक है। उसके बाद आइए अब आते हैं आर्टिकल 15 के क्लॉज 5 पर। सबसे पहले देखते हैं कि जोड़ा कब गया था, तो 93 संविधान संशोधन अधिनियम जो कि 2005 में हुआ था, यानी कि 15 का क्लॉज 5 2005 में जोड़ा गया था, जो कि 93वां संशोधन था। इसमें क्या है कि शैक्षिक, इसमें भी शैक्षिक और सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग की बात की गई है। क्लोज 4 में भी सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग थे और यहाँ भी उसी दृष्टि से पिछड़े वर्ग हैं।
ठीक है, या फिर एससी हो, एसटी हो, उनकी प्रगति के लिए जो गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट शिक्षण संस्थानें हैं उनमें प्रवेश के लिए रिजर्वेशन। यानी कि अगर हम देखें तो मुख्य रूप से यहाँ पर जो बात की गई थी वो की गई थी कि जो निजी शिक्षण संस्थाएँ होती हैं, कौन सी होती हैं, निजी शिक्षण संस्थाएँ होती हैं, उनमें सीटों के रिजर्वेशन के लिए इसको ज़्यादातर इंक्लूड किया गया था। तो आखिर केस कौन सा था, तो इनामदार वर्सेस महाराष्ट्र राज्य के केस में इसको जोड़ा गया। और इसको वैलिड किस केस में ठहराया गया, क्योंकि मोस्टली होता क्या है कि पहले तो किसी केस के थ्रू उस चीज़ को आप जोड़ देते हैं, बाद में फिर उसको काफ़ी चैलेंज किया जाता है कि रूलिंग गलत है, अवैध है, कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है, अनकॉन्स्टिट्यूशनली है, फिर उसी किसी अदर केस के थ्रू उसको कॉन्स्टिट्यूशनल या अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया जाता है। तो जो ये नाइन्टी थ्रीवा संशोधन अधिनियम था जिसमें फिफ्टीन क्लॉज फाइव जोड़ा गया है, यहाँ पर कि जो निजी शिक्षण संस्थाएँ होंगी उनमें भी सीटों का आरक्षण होगा, इसको अशोक ठाकुर बनाम भारत संघ के केस में क्या माना गया, <clears throat> वैध माना गया। तो यहाँ पर फिफ्टीन फाइव के अकॉर्डिंग यही इंपॉर्टेंट केसेस आते हैं। फिर आता है अभी हाल ही में 2019 में जो जोड़ी गई हैं न्यू चीज़ें, आर्टिकल 15 का क्लॉज 6 यानी कि ई डब्ल्यू एस इकोनॉम, ठीक है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन आरक्षण कितना होगा, टेन परसेंट। ये किसके लिए था, जनरल कैटेगरी के लिए। अब तक आप पढ़ते हैं सामाजिक व शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग, एस सी एस टी वर्ग, इन सब के लिए, बट यहाँ पर ये जनरल के लिए रखा गया और पहली बार आर्थिक ग्राउंड यहाँ पर इंक्लूड किया गया। अब तक आप सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से वो केवल समाज में उसकी स्थिति क्या है, शिक्षा की स्थिति क्या है, इन चीज़ों को देखकर ही रिजर्वेशन मिल रहा था, बट यहाँ पर उसकी आर्थिक कंडीशन को देखकर जो है रिजर्वेशन देने की बात की गई। और ये कितना दिया गया, टेन परसेंट रिजर्वेशन यहाँ पर दिया गया है। एक सौ तीनवां संविधान संशोधन है 2019 में किया गया था और इसमें समय सी जो लिमिट है रखी गई है कि आठ लाख रुपए जो वार्षिक इनकम और पाँच एकड़ से कम, ये चीज़ें अगर होंगी तो ही लाभ ले सकता है। और जैसे कि मैंने भी आपको बताया था कि आपने कोई अमेंडमेंट कर दिया, अब उसको वैलिड है इनवैलिड है, इनके कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल इस चीज़ को लेकर के हमेशा जो है चैलेंज होते रहते हैं। तो एक सौ तीनवां संविधान संशोधन जो है जनरल को जो रिजर्वेशन ई डब्ल्यू एस में जो दिया गया है उसको भी चैलेंज किया गया, बट इसको वैलिड ठहराया गया किस केस के अंदर, जनहित अभियान वर्सेस भारत संघ के केस में एक सौ तीनवें संविधान संशोधन को वैलिड ठहराया गया।